हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार and welcome to ETC Bollywood Business. मैं हूं komal nahta। आज दो फिल्में रिलीज हुई है, Shuddh Desi Romance और जंजीर। तो आइए पहले रिव्यू करते हैं Shuddh Desi Romance को। डायरेक्टर मनीष शर्मा, राइटर जयदीप साहनी और प्रोड्यूसर आदित्य चोपड़ा बैंड बाजा बारात के बाद फिर लेकर आए हैं Shuddh Desi Romance. तो क्या बैंड बाजा बारात जिस तरह बॉक्स ऑफिस पर चमकी थी, Shuddh Desi Romance भी बॉक्स ऑफिस पर चल पाएगी? आइए देखते हैं। Shuddh Desi Romance modern day India के यूथ के बारे में है, वो यूथ जो कमिटमेंट फोबिक है, at least as far as marriages are concerned. Raghuram alias Raghu, that is Sushant Singh Rajput, Gayatri यानी Parineeti Chopra और Tara that's new find Vaani Kapoor. Raghu एक टूरिस्ट गाइड है जो जयपुर में रहते हैं and he also doubles up as a paid guest at weddings. भाड़े के बाराती जिसे हम कहते हैं, वो भाड़े के बाराती भी बन जाते हैं जब उनके गहरे दोस्त गोयल साहब यानी Rishi Kapoor, who is a wedding caterer, उन्हें रिक्वेस्ट करते हैं। गायत्री भी जयपुर में रहती है and she is an English instructor. अब एक दिन रघु की शादी तारा से होने वाली है और बारात बस में जा रही है because the baratis have to reach another town, जहां पर उनकी होने वाली wife Tara that is Vaani Kapoor रहती है। रघु इस शादी से ज्यादा खुश नहीं है एंड बारातियों के साथ कुछ पेड बारातीज, भाड़े के बाराती भी है, जिनमें से एक है गायत्री। और गायत्री और रघु के बीच में फ्रेंडशिप डेवलप होती है एंड रघु को बहुत जल्द एहसास हो जाता है कि he has fallen in love with Gayatri. बारात तारा के घर तो पहुंच जाती है, लेकिन क्योंकि रघु कमिटमेंट फोबिक है, वो शादी के दिन ही अपनी खुद की शादी से भाग जाता है। कौन किससे शादी करता है, इन इफेक्ट क्या रघु गायत्री से शादी करते हैं या तारा से शादी करते हैं या फिर किसी से नहीं शादी करते हैं? All these questions are revealed as the film comes to an end. इस फिल्म की स्क्रिप्ट लिखी है जयदीप साहनी ने और मॉडर्न डे यूथ को बहुत अच्छे तरीके से रिप्रेजेंट करती है। जहां तक जयदीप साहनी के स्क्रीन प्ले का सवाल है, well he relies quite heavily on coincidences. जहां तक यंग जनरेशन ऑफ ऑडियंस का सवाल है, उन्हें ये कमिटमेंट फोबिया के बारे में कहानी बहुत ही पसंद आएगी बिकॉज यंग जनरेशन में बहुत से लोग हैं जो शादी में कमिटमेंट से कतराते हैं। फिल्म का फर्स्ट हाफ यानी इंटरवल के पहले का portion that is very entertaining and light hearted, और एक्चुअली जो लाइट हार्टेड बैंटर होता है गायत्री और रघु के बीच में, वो ऑडियंस एंजॉय करती है। साथ ही जो गोयल साहब यानी ऋषि कपूर के पर्ल्स ऑफ विजडम है, जो वो बहुत ही फिलोसॉफिकल बातें करते हैं, उन बातों में भी ऑडियंस को खूब मजा आता है। जितना एक्साइटिंग एंड फन लविंग, जितना लाइट हार्टेड फर्स्ट हाफ है, उतना एक्साइटिंग, उतना कॉमिक और उतना इजी गोइंग सेकंड हाफ नहीं है। बट ओवरऑल यंगर जनरेशन को इस कहानी में आइडेंटिफिकेशन ज्यादा नजर आएगा। जहां तक जयदीप साहनी के डायलॉग्स का सवाल है, they are punch packed and add in a lot of humour. Sushant Singh Rajput ने रघु की भूमिका बहुत ही समझदारी से और बहुत ही इजी गोइंग वे में निभाई है। He is fantastic as the tourist guide, as the lover boy, as the confused guy and as the commitment phobic Raghu. बहुत ही बढ़िया एक्टिंग है, उनकी बॉडी लैंग्वेज, उनका एटीट्यूड, उनके डायलॉग्स बोलने का तरीका, all these things stand out and उनका करिश्मा जो है वो लड़कियों को इतना पसंद आएगा that they will actually end up falling in love with a character called Raghu. Parineeti Chopra, again a very fine actress, बहुत ही नेचुरल एंड वो अपनी बॉडी लैंग्वेज और अपने फेशियल एक्सप्रेशंस, अपने इमोशंस को जाहिर करने में बहुत बेहतरीन तरीके से यूटिलाइज करती है। She is fantastic and her dialogue delivery is outstanding. New actress Vaani Kapoor ने भी काम अच्छा किया है। She has screen presence, but यहां पर कहना पड़ेगा कि उनका जो किरदार है थोड़ा स्केची है। In spite of that she stands her own. Rishi Kapoor of course is a fine actor और इस रोल को भी वो इतनी समझदारी से, इतनी इंटेलिजेंस से अप्रोच करते हैं कि आपको लगता है इस रोल के लिए वो ही सबसे बेहतरीन एक्टर थे। मनीष शर्मा का निर्देशन बहुत अच्छा है। उनकी नैरेटिव स्टाइल टारगेट करती है यूथ को, जैसे कि ये सब्जेक्ट टारगेट करता है, एंड यंगस्टर्स को डेफिनेटली ये फिल्म पसंद आएगी। हाँ, एक बात है, जो ओल्डर जनरेशन है उसमें एक सेक्शन ऑफ द ऑडियंस को इस कहानी में इतनी दिलचस्पी नहीं लगेगी और वैसे ही इनके नैरेटिव स्टाइल में भी उतना मजा नहीं आएगा। But the target audience, for that target audience, Manish Sharma's direction is definitely good. इस फिल्म का म्यूजिक स्कोर किया है सचिन जिगर ने एंड तेरे मेरे बीच में, गुलाबी द टाइटल ट्रैक और अति रैंडम, ये चारों गाने अपीलिंग है। इसके अलावा जो छोटे-छोटे गाने हैं with Rajasthani folk music, those also are appealing. Film का बैकग्राउंड स्कोर भी सचिन जिगर का है and they have done justice to the background score. Lyrics लिखे हैं जयदीप साहनी ने, which are indeed wonderful. Film की सिनेमेटोग्राफी है मनु आनंद की and the cinematographer has captured the locations and the outdoor beauty of Rajasthan very very effectively. Rashmi Sethi के सेट्स और सेटिंग्स बिल्कुल परफेक्ट हैं एंड नम्रता राव की एडिटिंग इज ऑल्सो शार्प। तो all in all Shuddh Desi Romance box office पर हिट साबित होगी। वैसे भी इस फिल्म की ओपनिंग बढ़िया है, considering that it doesn't have big star names, relative newcomers ही है, उसके मुताबिक तो फिल्म को जो ओपनिंग लगी है मल्टीप्लेक्सेस में खबर आई है 65%, 70, 80% ऑल्सो, और कई Cinemas में तो हाउसफुल की ओपनिंग लगी है। Therefore considering the canvas of the film, the cast and the cost of the film, this opening is indeed very impressive.